नमस्कार, जय हिंद। तो फ्रेंड्स, आज हम डिस्कस करेंगे शोध में ICT के अनुप्रयोग चरण दर चरण, यानी कि application of ICT in research step by step. तो देखिए, इससे पहले मैंने जो पहला पार्ट बनाया था जिसमें मैंने देखिए एप्लीकेशन ऑफ ICT रिसर्च किया था बेसिक वाला, इसमें हम करेंगे स्टेप बाय स्टेप जो रिसर्च में ICT कैसे होती है पूरा इसमें जानेंगे। इसके बाद आखिरी लेक्चर आएगा एप्लीकेशन ऑफ ICT रिसर्च का, जिसमें हम शॉर्टकट समरी करेंगे बिल्कुल शॉर्ट में, तो जिससे आपको बहुत आसानी हो जाएगी। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट लेक्चर है, इसीलिए मैं आपको ये तीन पार्ट में दे रहा हूँ कि ताकि आपका कहीं भी नंबर कटे ना। तो वीडियो को देखते जाइए, लिखते जाइए, आपकी फ्री में तैयारी हो जाएगी। लेकिन अगर आपके पास लिखने का टाइम नहीं है तो आप हमें इस नंबर पे कॉन्टैक्ट और व्हाट्सएप करके PDF NOTES ले सकते हैं और हमारा WhatsApp GROUP ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पे आपको कंप्लीट PDF मिलेगा हमारे WhatsApp GROUP में। सो स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। सो देखिए, शोध में ICT के अनुप्रयोग चरण दर चरण में देखिए सबसे पहले बात करते हैं डाटा की। ये देखिए, सबसे पहले क्या होता है कि जब भी आप रिसर्च करते हैं उसमें ज़रूरी है डाटा को इकट्ठा करना है, डाटा कलेक्शन होता है। सो देखिए, इसमें तीन पार्ट आते हैं। पूर्व डाटा विश्लेषण में ICT के अनुप्रयोग, यानी कि application of ICT in pre data analysis, यानी कि देखिए वो स्टेज जो डाटा इकट्ठा करने से पहले की स्टेज है, वह यहाँ पे देखा जाता है कि डाटा इकट्ठा कैसे करना है, यानी कि ये वो स्टेज है जहाँ पे डाटा इकट्ठा नहीं किया गया, लेकिन डाटा इकट्ठा करने के बारे में सोचा जाता है कि डाटा कैसा होना चाहिए, कहाँ से लिया जाना है। दूसरी स्टेज है डाटा विश्लेषण में ICT के अनुप्रयोग, यानी कि application of ICT in data analysis, यानी कि यहाँ पे क्या है कि डाटा कैसे इकट्ठा, डाटा इकट्ठा कर लिया गया है। पहला जो था उसमें था कि डाटा कैसे इकट्ठा करना है, दूसरा है कि डाटा इकट्ठा कर लिया गया है उसका एनालिसिस है, तीसरा है कि पोस्ट डाटा या उत्तर डाटा विश्लेषण में ICT के अनुप्रयोग, यानी कि application of ICT in post data analysis. इसमें क्या है कि डाटा इकट्ठा करने के बाद ये देखा जाता है कि क्या उसमें कमियां हैं, कहीं डाटा इकट्ठा जो किया गया है वो चोरी का तो नहीं है। तो ये सारी चीज़ें इसमें देखी जाती हैं। यानी कि पहली स्टेज वो है जहां डाटा इकट्ठा करने का तरीका, दूसरी स्टेज में डाटा इकट्ठा करना, तीसरी स्टेज में देखना कि जो डाटा इकट्ठा किया, किया गया है वो ओरिजिनल है, वास्तविक है या चोरी का है। सो इसमें ये चीज़ें देखी जाती हैं। तो इसे ब्रीफली डिस्कस करते हैं, चलिए। तो देखिए, पहला जो पार्ट है पूर्व डाटा विश्लेषण में ICT के अनुप्रयोग, यानी कि application of ICT in pre data analysis. तो देखिए, सबसे पहले पूर्व डाटा विश्लेषण में ICT के अनुप्रयोग उन गतिविधियों को संदर्भित करते हैं जो डेटा विश्लेषण के चरण तक पहुंचने से पहले सामाजिक विज्ञान अनुसंधान की गतिविधियों पर ICT कैसे लागू करते हैं। तो देखिए, यहाँ पे क्या है कि जो डाटा विश्लेषण का चरण, देखिए सिंपल सी बात है कि डाटा इकट्ठा करने से पहले ये देखा जाता है कि डाटा इकट्ठा कैसे किया जाए। यानी कि देखिए यहाँ पे जो सामाजिक विज्ञान है, जो सोशल एक्टिविटी है, वहाँ पे देखिए जो हमें अनुसंधान करना है, वहाँ पे डाटा इकट्ठा करना है, लेकिन डाटा हमें चाहिए, डाटा इकट्ठा करने का तरीका क्या है। तो देखिए यहाँ पे क्या है, तो सबसे पहले डाटा इकट्ठा करने के लिए साहित्यिक खोज यानी कि लिटरेचर सर्च होता है, दूसरा सामग्री खोज यानी कि कंटेंट सर्च होता है, तीसरा साहित्यिक समझना, साहित्यिक देखना होता है यानी कि लिटरेचर ट्रैकिंग, चौथा होता है आंकड़े संकलन यानी कि डाटा कलेक्शन। यानी कि डाटा इकट्ठा करने के लिए देखिए हमें चार स्टेजेस से गुजरना पड़ता है। पहला है literature search, content search, literature tracking, data collection यानी कि साहित्यिक खोज, सामग्री खोज, साहित्य समझना या साहित्य देखना या आंकड़े संकलन। तो ये चीज़ें आती हैं जहाँ पे डाटा इकट्ठा करने की टेक्निक होती है। तो देखिए सबसे पहले बात करते हैं साहित्यिक खोज के बारे में। तो देखिए पहली बार शोधकर्ता, आप देखिए साहित्यिक खोज है या लिटरेचर सर्च है, यहाँ पे देखा जाता है कि जो लिटरेचर या साहित्य कैसे खोजना है, हमें डाटा इकट्ठा करना है तो उसके लिए साहित्य खोज कैसे की जाती है। देखिए पिछली बार शोधकर्ताओं को पुस्तकालय में साहित्य की प्रतियों पर खोज करने की आवश्यकता है, जिसके तहत यह कठिन प्रयास है और खोज परिणाम सीमित थे। अब देखें यहाँ पे क्या था कि पुराने समय में क्या होता था कि जो शोधकर्ता होते थे उन्हें पुस्तकालय यानी कि लाइब्रेरी में जाके क्या करना पड़ता था, साहित्य की प्रति खोजने की आवश्यकता होती थी, है ना। यानी कि देखिए अगर आपको रिसर्च करनी है, अगर किसी को रिसर्च करनी है तो उसके लिए क्या करना पड़ता था, पहले उनको लाइब्रेरी जाना पड़ता था, वहाँ पे जो मोटी मोटी किताबें होती थी साहित्य की उन्हें उठाना पड़ता था, उन्हें देखना पड़ता था, उनसे काम का जो डाटा है वो निकालना पड़ता था। तो जो परिणाम थे वो बहुत सीमित थे। लेकिन देखिए इससे विपरीत क्या हुआ कि जो आजकल सब कुछ ऑनलाइन हो चुका है, ICT की हेल्प से यानी कि इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन की टेक्नोलॉजी से क्या है, सब कुछ आजकल आसान हो चुका है, जिसकी वजह से क्या है कि जो भी शोध सामग्री होती है, इसके विपरीत आज बहुत सारी शोध सामग्री साहित्य और कलाकृतियों को इंटरनेट खोज इंजन और डेटाबेस का उपयोग करके खोजा जा सकता है। देखिए पहले समय में जो काम लाइब्रेरी में जाके बुक्स को खोजने के बाद होता था, आज के समय में क्या होता है कि वही चीज़ इंटरनेट के ज़रिए, ICT के ज़रिए बहुत आसान हो चुकी है। वहाँ पे क्या है कि आप इंटरनेट पर देखिए गूगल पर सर्च करते हैं, कुछ भी सर्च करते हैं तो आपको अपने रिसर्च से संबंधित, शोध से संबंधित या अनुसंधान से संबंधित आपको सारी चीज़ें वहाँ पे मिल जाती हैं। सो देखिए गवर्नमेंट की तरफ से ये चीज़ें बनाई गई हैं, जैसे Shodh Ganga, Google Scholar, Microsoft academic search, Mendeley या एस एस आर एन यानी कि सोशल साइंस रिसर्च नेटवर्क। ये वो चीज़ें हैं जहाँ पे आप आसानी से शोध को या अनुसंधान का जो डाटा है वो आसानी से यहाँ से खोज सकते हैं। तो देखिए शोध गंगा क्या है, भारतीय शोध भंडार, जहाँ आप खोज और डाउनलोड कर सकते हैं। अब देखिए कोई भी रिसर्चर है या शोध करता है, उसकी जो थीसिस होती है, जो उसका काम होता है, वो शोध कर, जो वो शोध गंगा पर अपलोड करना ज़रूरी है, क्योंकि देखिए जो आने वाले शोध करता है, जो आने वाले रिसर्चर है, उनको हेल्प हो जाए। अगर मान लीजिए सेम टॉपिक के ऊपर उनको किसी टॉपिक के ऊपर देखिए, किसी विषय के ऊपर उनको कुछ भी खोज करनी है, उनको किसी विषय के ऊपर शोध करना है, तो अगर उस पर पहले, उस टॉपिक के ऊपर पहले ही शोध हो चुकी है तो उनको आसानी हो जाएगी अपनी शोध को आगे बढ़ाने के लिए। तो इसके लिए क्या है, उनको एक आइडिया मिल जाएगा। इसलिए शोध गंगा का एक प्लेटफॉर्म है जहाँ पे नए शोधकर्ता पुराने शोधकर्ता की थीसिस को देख सकते हैं। तो यहाँ पे शोध गंगा में आपको सारी चीज़ें शोध के लिए मिल जाती हैं। गूगल स्कॉलर में देखिए व्यापक रूप से विषयों और स्रोतों में विद्वानों के साहित्य की खोज करने का एक तरीका प्रदान है। आप देखिए जहाँ पे लाइब्रेरी में जाके चीज़ें खोजनी पड़ती थी, लेकिन अभी गूगल स्कॉलर में क्या है, आप जाके वहाँ पे जो बहुत विद्वान हैं उनका साहित्य आसानी से खोज सकते हैं। माइक्रोसॉफ्ट माइक्रोसॉफ्ट एकेडमिक सर्च क्या है, देखिए कई स्रोतों से अकेडमिक पत्रों, लेखकों, सम्मेलनों, पत्रिकाओं और संगठनों के बारे में जानकारी प्राप्त करें या प्राप्त कर सकते हैं। अब देखें यहाँ पे क्या है, जो पत्रिकाएं हैं, जो संगठन है, जो पत्र है, लेख है जिन इंस्टीट्यूशन के, है ना, तो वहाँ पे आप आसानी से यहाँ से देख सकते हैं। मेंडले क्या है, देखिए ये अनूठा मंच है जिसमें एक सामाजिक नेटवर्क, संदर्भ प्रबंधक, लेख दृश्य उपकरण शामिल है। मेंडले में देखिए एक बहुत सा एक क्या है, एक अनूठा मंच है। यहाँ पे आपको सोशल नेटवर्क मिल जाता है, यानी कि जिस शोध से आप संबंधित हैं, जिस जिस शोध से एक रिसर्चर होता है या शोधकर्ता होता है संबंधित जिस विषय से, आपको उसका ग्रुप यहाँ पे मिल जाता है। एस एस आर एन क्या है, सोशल साइंस रिसर्च नेटवर्क, यानी कि सामाजिक विज्ञान में विद्वानों के अनुसंधान और संबंधित सामग्रियों के बहुविषयक ऑनलाइन भंडार। यहाँ पे देखिए सोशल साइंस रिसर्च नेटवर्क में क्या है कि जो सोशल साइंस से जो रिसर्च हमें करनी है, जो सामाजिक विज्ञान है, जो हमारा सामाजिक विज्ञान है, जहाँ पे इस जिस सोसाइटी में हम रहते हैं, हमें उसके संबंध में देखिए जो खोज करनी है उससे संबंधित देखिए यहाँ पे हमें ऑनलाइन बहुत ज़्यादा डाटा यहाँ पे मिल जाता है। तो ये वो चीज़ें हैं जहाँ पे हम लिटरेचर खोज कर सकते हैं, साहित्य खोज कर सकते हैं, लिटरेचर सर्च कर सकते हैं। तो इसके ज़रिए हम अपना डाटा आसानी से कवर कर सकते हैं। नेक्स्ट है सामग्री खोज, यानी कि देखिए कंटेंट सर्च। तो देखिए सबसे पहले हमने देखा लिटरेचर सर्च क्या होता है, साहित्य को सर्च करना। दूसरा है कंटेंट या सामग्री को खोज करना। अब देखिए कंटेंट सर्च करना बहुत ज़रूरी है। सबसे पहले ये पता होना चाहिए कि जो शोध करनी है वो शोध कैसे की जानी चाहिए, उसका विषय क्या होना चाहिए। इसलिए सो देखिए आज के अनुसंधान की दुनिया में शोधकर्ता सॉफ्ट कॉपी साहित्य की खोज या फंक्शन, जिसे सामग्री खोज भी कहा जाता है, का उपयोग उन विशिष्ट कीवर्ड या वाक्यांशों की खोज करने के लिए कर सकते हैं जिन्हें यह अधिक प्रभावी है। यह अवलोकन भी समर्थित है कि सैकरन 2003 ने कहा था कि प्रौद्योगिकी का उपयोग करके ऑनलाइन खोज सस्ती है और साहित्य के प्रासंगिक स्रोतों की पहचान में सुधार कर सकती है। तो देखिए यहाँ पे सिंपल सी बात क्या है कि जब भी आज शोध की जाती है शोधकर्ता के द्वारा तो वो सॉफ्ट कॉपी, सॉफ्ट कॉपी मतलब होता है कि पहले ज़माने में देखिए क्या होता है, जब भी शोध की जाती थी ना, आप हाथों से लिखते थे पहले पेपर के ऊपर, तो उससे क्या होता था कि कॉपीज जो होती थी उसको संभाल के रखना पड़ता था। तो अभी क्या है कि जो भी शोध की जाती है वो किस पे होती है, वो कंप्यूटर पे होती है। जो भी कुछ टाइप करना होता है वो कंप्यूटर पे टाइप किया जाता है और उस फाइल को या पीडीएफ की फॉर्म में या वर्ड की फॉर्म में सेव किया जाता है सॉफ्ट कॉपी के रूप में। तो सॉफ्ट कॉपी मतलब है कि जो कंप्यूटर में, मोबाइल में या लैपटॉप के अंदर आपकी एक फ़ाइल सेव है, आपकी जो शोध जो है वो सेफ है, है ना, वो सेव हो जाती है वहाँ पे। हार्ड कॉपी क्या है, जब आप हाथों से लिखते हैं और पेपर वर्क के रूप में वहाँ पे आपके पास होती है। तो आज की जितनी भी शोध होती है वो सॉफ्ट कॉपी है। आप देखिए शोध गंगा को आप सर्च करेंगे, वहाँ पे आपको ढेरों स्कॉलर जो है, ढेरों शोध करता है, उनके आपको आसानी से थीसिस मिल जाते हैं। तो वो क्या है, वो सॉफ्ट कॉपी के रूप में है ना, इसलिए। तो देखिए सेक्रे ने भी 2003 में कहा था कि जो सॉफ्ट कॉपी के लिए होती है या जो ऑनलाइन आजकल रिसर्च की जाती है ICT के द्वारा या प्रौद्योगिकी के द्वारा, वो सस्ती होती है, इसलिए इसमें क्या है, प्रारंभिक स्रोत जो है वो आसानी से पहचाने जा सकते हैं। तो सिंपल सा यहाँ पे कहने का ये मतलब है कि पहले देखिए खोज करने के लिए, शोध करने के लिए जगह जगह घूमना पड़ता था, लेकिन आजकल क्या है, आपको जगह जगह घूमना नहीं पड़ता, तो आप आसानी से कंप्यूटर में शोध कर सकते हैं, उसे लिख सकते हैं और ऑनलाइन गूगल यूट्यूब करके आप आसानी से कहीं पे भी किसी जगह के बारे में जान सकते हैं। तो इससे आपका पैसा भी बचेगा, आपका समय भी बचेगा। तो ये हो गया कंटेंट सर्च या सामग्री खोज। पहले में हमने देखा साहित्य खोज कैसे करना है, दूसरे में हमने देखा सामग्री खोज करना है। सामग्री खोज में बहुत सारी चीज़ें आती हैं, बहुत सारा डाटा इसमें आ जाता है। सो नेक्स्ट हम बात करेंगे यहाँ पे साहित्य समझना या साहित्य देखना है कि लिटरेचर ट्रैकिंग। सो देखिए सबसे पहले अतीत में शोधकर्ताओं को अपने सभी साहित्य या कलाकृति को सॉर्ट करना, वर्गीकृत करना, संग्रहित करना पड़ता है, जिनकी कंप्यूटर फोल्डर या भौतिक फोल्डर या स्थान धारकों में समीक्षा की थी। तो देखिए यहाँ पे सिंपल सा क्या था कि देखिए जो अतीत में अगर हम कुछ साल पहले की बात करें, जो भी साहित्य होता था, जो भी कलाकृति होती थी किसी शोधकर्ता की, तो क्या करते थे कंप्यूटर में उसे पहले सॉर्ट करते थे। सॉर्ट करने का मतलब क्या है, वो उसे क्रम वाइज लगाते थे, है ना। तो जैसे होता है ना बढ़ते क्रम में लगाते हैं, जैसे पहली एक जैसे लेसन वन टू थ्री फोर ऐसे करके, वो क्या था उसे सॉर्ट किया जाता था, उसे एक लाइन में लगाया जाता था, उसे क्या था कि क्रम वाइज लगाया जाता था, फिर से वर्गीकृत किया जाता था। जैसे मान लीजिए कि भारत की जनसंख्या के ऊपर किसी ने खोज की है, तो सबसे आपको पता है कि जनगणना हर दस साल में होती है, तो किसी ने देखिए पहले उन्नीस सौ इक्यानवे नाइनटीन नाइन्टी वन की खोज की, फिर 2001 की, 2011 तक की की, है ना। तो वहाँ तक के देखिए उसने तीन खोज की। अब देखिए सारा डाटा मिक्स ना हो जाए, वो क्या करेंगे 99 जो उन्नीस सौ इक्यानवे वाला यानी कि 1991 वाला एक साइड कर देंगे, 2001 वाला एक साइड कर देंगे, 2011 वाला एक साइड कर देंगे, उनका फोल्डर बना लेंगे। तो ये क्या करते थे, उसकी समीक्षा करते थे बाद में कि जिसके बारे में हमने जाना है, जिसके बारे में हमने देखा है, मान लीजिए भारत की जनसंख्या के ऊपर उन्होंने खोज की है, उसकी समीक्षा की जाती थी क्या वो सही है, क्या वो प्रॉपर है, अगर कुछ अननेसेसरी चीज़ है जो काम की नहीं है उसे हटा दिया जाता था। तो देखिए यहाँ पे सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या थी, यहाँ पे क्या था कि जब भी उन्होंने मान लीजिए कि भारत की जनसंख्या के ऊपर किसी ने खोज की, वही मैंने आपको बताया फिर से, तो वहाँ पे क्या था, शोधकर्ता को अपना स्वयं का ट्रैकिंग तंत्र बनाने की आवश्यकता थी। जैसे एक शब्द दस्तावेज या स्प्रेडशीट प्रारूप में उनको उनके समीक्षित साहित्य को ट्रैक और प्रबंधित करने के लिए, ताकि वह भविष्य में फिर से उपयोग को संदर्भित कर सके, इन्हें हाथ संबंधी रूप से काम कठिन हो सकता है। तो देखिए यहाँ पे क्या था, सब कुछ पहले उन्हें मैनुअली तरीके से करना पड़ता था, उनको फोल्डर बना के वहाँ पे अलग अलग चीज़ रखनी पड़ती थी और उन्होंने एक ऐसी चीज़ वहाँ पे ट्रैकिंग तंत्र आप उनके बनाना पड़ता था। ट्रैकिंग तंत्र मतलब होता है कि जैसे मान लीजिए उनको किसी चीज़ की ज़रूरत पड़ गई है ना, किसी चीज़ की ज़रूरत पड़ गई, उन्हें पता है कि मेरे को ये चीज़ की ज़रूरत है, हालांकि उसको पूरा अपना लिटरेचर वर्क या पूरा उसको देखिए कुछ भी अपना काम नहीं देखना, सिर्फ उसे थोड़ा सा ही पार्ट देखना है, तो उसके लिए देखिए उसे खुद से काम करना पड़ता था, खुद से हाईलाइट करना पड़ता था ताकि वो उसका फिर से इस्तेमाल कर सके। तो ये काम थोड़ा सा मुश्किल हो जाता था क्योंकि सब कुछ उसे बनाना पड़ता था अपने लिए। लेकिन अब क्या है, ICT ने बहुत तरक्की कर ली है। यहाँ पे क्या है, ICT की प्रगति के साथ शोधकर्ता अभी भी पुराने दृष्टिकोण का उपयोग कर सकते हैं, लेकिन अधिक से अधिक शोधकर्ता अब मेंडले जैसे सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल उपयोग कर रहे हैं, जो साहित्य सामग्री और संपर्कों को संबंधित को प्रबंधित करके साझा करने खोजने में मदद कर सकते हैं, जिनकी समीक्षा उन्होंने की थी। तो देखिए पहले जो काम मैनुअली तरीके से करना पड़ता था, पहले एक जगह फाइल रख दी, फिर उसे खोजना, फिर उसे संभाल के रखना, लेकिन आजकल क्या है, जो मेंडले नाम का एक सॉफ्टवेयर है, यहाँ पे क्या है, उसकी मदद से रिसर्च करता या शोधकर्ता को बहुत आसानी हो चुकी है, जिससे क्या है उनको ट्रैकिंग तंत्र खुद से नहीं बनाना पड़ता। अगर मान लीजिए जो उनका रिसर्च वर्क है, रिसर्च का जो काम है, अगर देखिए उन्हें उनमें कुछ सामग्री चाहिए, कुछ साहित्य सामग्री चाहिए, तो वो क्या करेंगे, उसकी आसानी से मेंडले की जो सॉफ्टवेयर की मदद से उसे आसानी से उसकी समीक्षा कर सकते हैं। पहले क्या था, उन्हें खुद से फोल्डर को जांचना पड़ता था कि क्या क्या कमियां हैं, लेकिन मेंडले की मदद से क्या है, समीक्षा आसानी से हो सकती है। तो ये काम उनका काफ़ी आसान हो गया। किसकी वजह से हुआ? ICT की वजह से हुआ। एक शोधकर्ता के साहित्य को ट्रैक करने के लिए मेंडले जैसे सॉफ्टवेयर का उपयोग करते समय और प्रयास के साथ साथ बहुत सारे साहित्य को प्रबंधित करने में सक्षम है कि शोधकर्ता अतीत में संभव नहीं था। पहले क्या था, देखिए पहले जब भी बहुत बड़ी फ़ाइल थी, है ना, बहुत बड़ी फाइलें जैसे होती थी तो उसे संभालना मुश्किल था, लेकिन जो मेंडले जैसा देखिए जो सॉफ्टवेयर है उसकी मदद से क्या है, बहुत सारा जो साहित्य है उसे प्रबंधित किया जा सकता है, उसे एक जगह पे रखा जा सकता है, पहले ऐसा नहीं था। यानी कि सिंपल सी बात यह है कि जैसे समय बीतता गया तो उस समय क्या हुआ कि काम आसान होता गया। जो काम देखिए बहुत मुश्किल था, पहले सब कुछ अपनी मेहनत से करना पड़ता था, आजकल सॉफ्टवेयर की मदद से आसानी से हो जाता है। सो देखिए नेक्स्ट है आंकड़े संकलन यानी कि डाटा कलेक्शन। सो देखिए ICT की मदद से क्या है कि जो डाटा संग्रह है ऑनलाइन वेब आधारित या इंटरनेट सर्वेक्षण के माध्यम से एकत्रित किया जा सकता है। इस उद्देश्य में निर्मित, इस, इस उद्देश्य से निर्मित सॉफ्टवेयर और इंटरनेट प्रौद्योगिकी का उपयोग करना जो डाटा संग्रह में प्रौद्योगिकी है, उत्तरदाताओं, उत्तरदाताओं से सर्वेक्षण की गई प्रतिक्रियाओं को इकट्ठा करने के लिए समय और लागत को कम कर सकते हैं। न केवल एक ऑनलाइन सर्वेक्षण को अधिक प्रभावी ढंग से प्रशासित किया जा सकता है, बल्कि इसके मूल प्रारूप में एकत्रित किए गए डाटा को सीधे सांख्यिकी सॉफ्टवेयर में निवेश या इनपुट किया जा सकता है। तो सिंपल सी यहाँ पे कहने का मतलब ये है कि डाटा इकट्ठा करना या डाटा कलेक्शन करना, आंकड़े संकलन करना बहुत आसान हो गया है। देखिए आंकड़े संकलन कैसे किए जा सकते हैं, डाटा कलेक्शन कैसे किया जा सकता है। आप देखिए कि पहले क्या होता था कि डाटा इकट्ठा करने के लिए जगह जगह घूमना पड़ता था, सर्वे करना पड़ता था, लेकिन आजकल क्या है, आप ऑनलाइन भी अपना डाटा इकट्ठा कर सकते हैं। पहले सेमिनार होता था, आजकल वेबिनार होते हैं। पहले क्या था, इंटरव्यू होती थी जगह जगह जाके, आजकल क्या है, आप ऑनलाइन घर बैठे बैठे ऑनलाइन आमने सामने देख के इंटरव्यू कर सकते हैं। बहुत सारी ऐप्स है, जैसे जूम ऐप है, गूगल पे आप सर्च कर सकते हैं, बहुत सारे गूगल ऐप जैसे होती है उसकी ऐप है, गूगल मीट है, है ना, ये सब चीज़ें। तो इससे क्या है कि अगर आपको मान लीजिए किसका इंटरव्यू लेना है, आप दिल्ली में हैं, वो महाराष्ट्र में है, तमिलनाडु में है, तो आपको तमिलनाडु या महाराष्ट्र जाने की ज़रूरत नहीं है। आप घर बैठे बैठे अपने मोबाइल, अपने लैपटॉप से, मोबाइल से तो या कंप्यूटर की मदद से आप उसके साथ ऑनलाइन बैठ के उसका इंटरव्यू वहाँ पे ले सकते हैं। तो ये क्या है, ये ICT की वजह से काम करना आसान हो गया। जो बात आपको वहाँ पे जाके पता चलनी थी, वही काम आजकल आपको इंटरनेट के ज़रिए आसानी से पता चल जाती है। तो इससे क्या है, देखिए बहुत सारे सॉफ्टवेयर ऐसे बनाए गए हैं इंटरनेट के इस्तेमाल करने के लिए, जो कि सर्वेक्षण करने में मदद करता है और जो डाटा इकट्ठा करने में मदद करता है। इससे क्या है, आपका समय भी कम लगता है, आपको लागत भी इसमें कम आती है। आप देखिए, आपको महाराष्ट्र जाके दिल्ली से या तमिलनाडु जाके आपको जहाँ पे जाके मैनुअली काम करना है तो आपका देखिए कितना टाइम लगेगा, कितना पैसा खर्च होगा। तो वही काम अगर आप इंटरनेट से करेंगे, आपका टाइम कम लगेगा और आपके पैसे भी बच जाएंगे। तो ये बहुत सारे फ़ायदे हुए हैं ICT की वजह से।
सो देखिए नेक्स्ट है डाटा विश्लेषण में ICT के अनुप्रयोग। सो देखिए इसमें हम बात करेंगे अभी जहाँ पे डाटा इकट्ठा किया गया है। तो इससे पहले जो हमने देखिए देखा था यहाँ पे कि जो होती ना Pre Data Analysis, यानी कि डाटा इकट्ठा करने से पहले वाली स्टेज। अब बारी आती है अगली स्टेज की, जहाँ पे हम बात करेंगे डाटा एनालिसिस की, यानी कि यहाँ पे डाटा अब इकट्ठा किया गया है, उसको जांचना है, उसका एनालिसिस करना है कि वो कैसा है। अब देखिए डाटा विश्लेषण में ICT के अनुप्रयोग में शामिल है। ICT को डाटा विश्लेषण के चरण के दौरान गतिविधियों पर लागू किया जाता है और इसमें विभाजित किया जा सकता है। अब देखिए जो डाटा इकट्ठा किया है वो दो तरह से होता है। पहला होता है क्वांटिटेटिव डाटा एनालिसिस, यानी कि मात्रात्मक डाटा विश्लेषण। दूसरा होता है क्वालिटेटिव डाटा विश्लेषण, यानी कि डाटा एनालिसिस, यानी कि गुणात्मक डाटा विश्लेषण। देखिए डाटा हमेशा दो तरह का होता है, पहला मात्रात्मक, दूसरा गुणात्मक। अब देखिए कि जो आपके नोट्स होते हैं वो भी दो तरह से है, पहले मात्रात्मक है, दूसरे गुणात्मक है। बहुत सारे स्टूडेंट देखिए ये सोचते हैं कि अगर आपके पास मान लीजिए 500 पेज की बुक है तो आप देखेंगे कि हाँ आपको तसल्ली होगी कि मेरे पास बहुत बढ़िया बुक है, लेकिन 500 पेज की बुक तो है, मात्रात्मक तौर पे तो आपके पास है, लेकिन वो आपके कितना काम का है, वो उसमें गुण कितने हैं, वो कितने काम का है, ये जानना बहुत ज़रूरी है। तो इसको हम ब्रीफली डिस्कस करते हैं। तो अब बात करते हैं हम मात्रात्मक डाटा विश्लेषण यानी कि क्वांटिटेटिव डाटा एनालिसिस के बारे में। तो देखिए क्वांटिटेटिव या मात्रात्मक होता है कि आपके पास जो डाटा है वो कितना बड़ा है, है ना, कितने पेजेस का। आप देखिए जब भी रिसर्च की जाती है उसमें डाटा जो इकट्ठा किया जाता है वो बहुत सारा डाटा इकट्ठा किया जाता है। मान लीजिए रिसर्च करनी है, आपके पास पाँच हज़ार पेजेस का डाटा है, आपको उसमें से अभी देखना है कि आपके पेज कितने काम के, फिर आप उसमें से जो अननेसेसरी चीज़ें हैं, जो काम के नहीं चीज़ें, वो हटाते जाएंगे हटाते जाएंगे, है ना। फिर आपके पास क्या है, क्वालिटी नोट्स निकल के आएगा। तो देखिए खोजकर्ता कारक विश्लेषण, एकाधिक प्रतिगमन, टी परीक्षण और विश्लेषण का विश्लेषण यानी कि एनोवा कुछ सामान्य डेटा विश्लेषण तकनीकें हैं जो मात्रात्मक अनुसंधान का संचालन करने वाले शोधकर्ता के उपयोग की जाती है। अब देखिए यहाँ पे क्या है कि मान लीजिए कि कोई शोधकर्ता है, उसे देखिए अपना मात्रात्मक डाटा विश्लेषण करना है, उसे ये देखना है कि जो उसके पास डाटा है, कितनी क्वांटिटी में डाटा है, कितनी मात्रा में डाटा है, वो एनालिसिस करके देखना है कि वो डाटा उसके काम का है या नहीं। तो वो कैसे करेगा? तो देखिए उसके सारे, उसके लिए उसके पास आज तक बहुत सारे सॉफ्टवेयर हैं। जैसे देखिए कुछ उन्नत और लोकप्रिय डाटा विश्लेषण तकनीकें भी हैं, जैसे पथ विश्लेषण, सहसंयोजक आधारित संरचनात्मक समीकरण मॉडलिंग एस ई एम, विचरण बेड एस ई एम, आंशिक रूप से कम से कम वर्ग, पदानुक्रमित पदानुक्रमित प्रतिगम विश्लेषण और पदानुक्रमित रैखिक मॉडलिंग। देखिए हिंदी में नाम इसके थोड़े से अजीब है, थोड़े से मुश्किल है, लेकिन आप इसे इंग्लिश में भी देख सकते हैं, बहुत आसानी से है। इंग्लिश का वीडियो भी हमारा ऑलरेडी आया हुआ है, तो आप इसमें जाके इसके नाम भी चेक कर सकते हैं। तो ये बहुत ईजी है, कुछ ऐसा नहीं है। सो, यहाँ पे देखना है अब शोधकर्ता को, अनुसंधानकर्ता को कि जो उसके पास डाटा है बहुत सारी मात्रा में, तो वो उसके काम का है या नहीं, उसका एनालिसिस करके देखना, उसका विश्लेषण करना, तो वो इन चीज़ों की मदद से उसे देख सकता है। तो देखिए यहाँ पे मेन बात आती है एस पी एस एस यानी कि statistical package for social science, अधिक सुविधाओं और कार्यक्षमता के साथ साथ उन अधिक उन्नत और समृद्ध है। देखिए जितने भी ये जो चीज़ें हैं ये सारे सॉफ्टवेयर हैं पता लगाने के लिए कि मात्रात्मक डाटा विश्लेषण करने के लिए, यानी कि ये सारे सॉफ्टवेयर किसके लिए बनाए गए हैं, एक अनुसंधानकर्ता के लिए, एक रिसर्चर के लिए बनाए गए हैं कि ताकि वो ये ये जान सके कि जो उसका डाटा है, मात्रात्मक डाटा है, उसे कैसे उसका विश्लेषण किया जाए, उसका कैसे एनालिसिस किया जाए। तो एस पी एस जो है, एस पी एस एस जो है, इनकी social statistical package for social science जो है, यहाँ पे देखिए बहुत सारी अधिक सुविधाएँ मिलती हैं। यहाँ पे कार्यक्षमता भी बहुत अच्छी होती है, उन्नत होती है, जिससे आसानी से डाटा का विश्लेषण हो सकता है। दूसरा है आर, यानी कि R foundation for statistical computing, जिससे आसानी से देखिए पता लगाया जा सकता है। मैटलैब है, ये मैथ वर्क के लिए है। अगर देखिए डाटा में कुछ मैथ का काम है, कुछ गणित का काम है, तो इससे पता होता है मैटलैब से। माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल, इससे देखिए स्प्रेडशीट बनती है, जितने भी देखिए मार्कशीट होती है वो इससे बनती है। एस एस यानी कि स्टैटिस्टिकल एनालिसिस सॉफ्टवेयर। अब देखिए एक डाटा में कितना स्टैटिस्टिकल पार्ट है, है ना, कितना स्टैट है उसके अंदर, कितने आंकड़े इकट्ठे करने वाला है, तो इसमें देखा जाता है। ग्राफेड प्रिज्म है, ग्राफेड प्रिज्म क्या है कि ग्राफ बना के इसमें देखा जा सकता है कि कौन सी चीज़ कितनी है कितनी नहीं है। लास्ट है मिनी टैब। तो ये जो जितनी चीज़ें हैं इससे पता लगाया जा सकता है कि जो मात्रात्मक डाटा है वो कितना है, क्वांटिटेटिव डाटा है जो कितना है एक रिसर्चर के पास। तो इससे आसानी से देखिए जो रिसर्चर है, एक शोध करता है, इससे आसानी से अपने डाटा को अच्छे से वो संग्रहित कर सकता है और जो फालतू चीज़ें हैं वो काट सकता है। उसके बाद बारी आते हैं गुणात्मक डेटा विश्लेषण के बारे में, यानी कि क्वालिटेटिव डेटा एनालिसिस। तो देखिए अब ये जानने की जरूरत है कि जो डाटा उसके पास बहुत सारी मात्रा में था उसमें से उसका कितने काम का है, वो कितनी अच्छी क्वालिटी का है। आप मार्केट से कोई बुक लेते हैं, बुक लेते समय देखिए आप उसमें देखते हैं कि उसकी भाषा इजी है, आसान है या मुश्किल है। अगर देखिए भाषा आसान होती है और वह सभी चीज़ों को कवर कर लेता है तो वो डाटा बहुत अच्छा है। फॉर एग्जांपल आपको मैं अपनी बात बताता हूँ। देखिए जो हमारा Study Bharat यूट्यूब चैनल का जो नोट्स है उसको पढ़ने के बाद, चाहे वो PAPER-1 है चाहे PAPER-2 है, उसको पढ़ने के बाद आपको ना तो कोई बुक पढ़ने की ज़रूरत है ना ही कोई नोट्स बनाने की ज़रूरत होती है। क्यों? क्योंकि हमने सारा ही टॉपिक उसमें कवर किया है, उसी से एग्जाम से क्वेश्चन बनता है। लेकिन मार्केट में बहुत सारी बुक्स ऐसी है जो आप विश्वास करके लेते हैं, वहाँ पे क्या होता है कि आपको उस टॉपिक से संबंधित, पहली बात तो क्या होता है इसमें टॉपिक पूरे नहीं होते, विषय पूरे नहीं होते। दूसरी बात क्या है कि उसमें अगर विषय होते हैं बहुत छोटे-छोटे देते हैं विषय, उसमें आपका टॉपिक कवर नहीं हो पाता। तो उसमें क्या है कि उसमें जो उसका गुणात्मक गुण है वो बहुत कम हो जाता है, आपको फिर दूसरी बुक लेनी पड़ती है। तो ऐसे करते करते मान लीजिए आप PAPER-1 की तैयारी करते हैं तो उसके लिए आपको क्या है 3 से 4 बुक्स लेनी पड़ती है। लेकिन अगर आप एक अच्छी बुक ले लेते हैं जिसमें आपका सारा सिलेबस कवर हो जाए, जैसे हमारा यूट्यूब चैनल है उसका आप बुक लेते हैं आपका पूरा सिलेबस कवर हो जाएगा, उसके बाद आपको कोई बुक पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ती। तो यहाँ पे बात आती है गुणात्मक की, कहाँ पे आपको 3 से 4 बुक्स लेनी पड़ती हैं एक ही चीज़ के लिए, कहाँ से आपको एक ही बुक पे सारा हो जाता है। तो इसे कहते हैं गुणात्मक डाटा विश्लेषण, यानी कि वो चीज़ उसकी क्वालिटी के ऊपर डिपेंड करता है, है ना। जैसे आप चाइना का मोबाइल लेते हैं और कंपनी का मोबाइल लेते हैं, आपको उसमें क्वालिटी का फ़र्क दिखता है, तो वैसा ही डाटा में फ़र्क होता है कि जो डाटा है आपके पास वो कितना अच्छा है कितना बुरा है। सो देखिए अब इसमें क्वालिटी चेक करने के लिए होता क्या है, क्वालिटी चेक करने के लिए, गुणात्मक चेक करने के लिए देखिए ये जो सॉफ्टवेयर है जैसे N Vivo, Atlas dot T I, M X Q D A और S P S S text analysis, ठीक है, ये टेक्स्ट एनालिसिस है, इसमें जो शब्द हैं शब्दों की पहचान यहाँ पे की जाती है। तो ये सारी चीज़ें क्या है गुणात्मक डाटा विश्लेषण के लिए। तो लास्ट अब बारी आती है उत्तर डाटा यानी कि पोस्ट डाटा विश्लेषण में ICT के अनुप्रयोग के बारे में। ये तीसरी स्टेज है जहाँ पे डाटा इकट्ठा कर लिया गया है। अब देखा जाना है कि डाटा इकट्ठा करने के बाद स्टेज कौन सी आती है। इसमें चेक किया जाएगा कि जो भी डाटा है वो चोरी का तो नहीं है, वो पूरा है, अधूरा तो नहीं है, सब कुछ इसमें देखा जाएगा। पहली स्टेज में हमने किया था जब डा-, डाटा इकट्ठा नहीं किया गया था। दूसरी स्टेज में किया था कि डाटा इकट्ठा कर लिया गया है। तीसरी स्टेज वो है जहाँ पे डाटा इकट्ठा करने के बाद की स्थिति कैसी होती है। तो देखिए डाटा विश्लेषण के बाद ICT को संदर्भित करना, ICT को डाटा विश्लेषण के चरण को पूरा करने के बाद अनुसंधान की गतिविधियों पर लागू किया जाता है। तो देखिए यहाँ पे क्या है, जब डाटा विश्लेषण किया जाता है उसके बाद क्या है, ICT को संदर्भित किया जाता है। मान लीजिए कि आपने डाटा इकट्ठा किया, आपको ICT की हेल्प लेनी पड़ेगी, इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन की टेक्नोलॉजी की हेल्प लेनी पड़ेगी, जैसे आप पता लगाएँगे कि वो डाटा कैसा है। सो देखिए सबसे पहले बात आती है यहाँ पे संदर्भ और ग्रंथ सूची संकलन यानी कि रेफरेंस एंड बिब्लियोग्राफी कंपाइलेशन।
उसके बाद शोधकर्ताओं, पर्यवेक्षकों आदि के बीच अनुच्छेद और थीसिस और शोध विमर्श, यानी कि article and thesis, dissertation, discussing, discussion among researcher, researcher, supervisor and supervisors. So देखिए यहाँ पे नेक्स्ट है साहित्यिक चोरी का पता लगाना, इनकी प्लेगरिज्म डिटेक्शन, और चौथा है डी पॉइंट जर्नल पांडुलिपियों, पांडुलिपियाँ प्रस्तुत करना, इनकी जर्नल मैन्युस्क्रिप्ट जो है वो सबमिट करना। तो चलिए इसे एक बार डिस्कस कर लेते हैं। देखिए सबसे पहले बात आती है संदर्भ और ग्रंथ सूची संकलन के बारे में, इनकी रेफरेंस एंड बिब्लियोग्राफी कंपाइलेशन। देखिए जब भी आप कोई बुक पढ़ते हैं तो उसके नीचे देखिए रेफरेंस दिया होता है। जब आप विकीपीडिया पे सर्च करते हैं, गूगल पे सर्च करते हैं, तो विकीपीडिया का जो एंड होता है वहाँ पे देखिए कुछ रेफरेंस दिया होता है बुक्स का, है ना, किसी राइटर का। तो बताते हैं कि अगर आपको और अच्छे से करना है तो आप इसका जो जाके रेफरेंस ले सकते हैं। सो देखिए कुछ साल पहले क्या होता था कि जो शोध करता है, शोधकर्ता संदर्भ और ग्रंथ सूची को मैनुअल रूप से संकलित करते थे। जैसे कि होता क्या था, वे वस्तुओं, संदर्भों या ग्रंथ सूची के पूरे खंड का निर्माण करके टाइप करते थे, फिर उन्हें आरोही क्रम से क्रमबद्ध करते थे। तो देखिए होता क्या था कि पहले जब मान लीजिए कोई रिसर्चर है, कोई शोध करता है, उसने अपनी रिसर्च कर, पूरी कर ली है, लेकिन उसमें देखिए उसको रेफरेंस देना है, उसमें उसे देखिए संदर्भित करना है, बिब्लियोग्राफी करनी है। तो पहले कैसे करता था, पहले वो क्या करता था, देखिए पूरे खंड का निर्माण करेगा, इनके अपने पूरे काम का वो निर्माण करेगा, एक उसी किताब बनाएगा। फिर किताब बनाने के बाद क्या करता है, देखिए उसमें वो टाइप करता था हर एक रेफरेंस को, हर एक रेफरेंस को उसे क्या करना पड़ता था, टाइप करना पड़ता था। तो टाइप करने के बाद फिर उसे देखिए वो असेंडिंग ऑर्डर इनकी आरोही क्रम में, इनकी बढ़ते क्रम में वो लगाता था कंटिन्यूस, यानी कि लाइन वाइज कहते हैं ना, जैसे पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, ऐसे करके। पहले क्या होता था, सबको सब कुछ मैनुअल रूप से अपने हाथों से करना पड़ता था। खंड का निर्माण किया, फिर उसने टाइप किया, फिर उसने उसका रेफरेंस दिया, उसके बाद क्या था उसे आरोही क्रम में लगाया। तो ये सारा काम क्या होता था, अपने हाथों से होता था, तो थोड़ा सा मुश्किल था। लेकिन देखिए आजकल क्या है, इस प्रकार के सॉफ्टवेयर अपने लेख या शोध को तैयार करते समय शोधकर्ता की दक्षता और सटीकता में सुधार कर सकते हैं। लेकिन देखिए जैसे समय बदला, थोड़ी सी तरक्की हुई, ICT के आने के बाद क्या है, जो रेफरेंस और बिब्लियोग्राफी देखिए जो हाथों से लिखनी पड़ती थी, टाइप करनी पड़ती थी हर एक जगह पे, हर एक पेज पे, आजकल क्या है वो अपने आप ही वहाँ पे लगाई जा सकती है। तो जो काम पाँच दिन में होता था वो काम आज पाँच मिनट में होता है। कहाँ पे हाथों से लिखना है रेफरेंस को, कहाँ पे आपको सब कुछ वहाँ पे बना बनाया खुद ही वहाँ पे मिल जाएगा।
सो देखिए, निम्नलिखित सॉफ्टवेयर वो है जो ग्रंथ सूची संकलन के लिए की जा सकती हैं। यानी कि अगर आपको रेफरेंस देना है, बिब्लियोग्राफी करनी है अपने काम में, तो आप उसे इनकी मदद से कर सकते हैं। जैसे एंड नोट्स हो गया, जोटेरो हो गया, मेंडले हो गया, आप इनकी हेल्प से, इनकी सहायता से क्या है, रेफरेंस आसानी से दे सकते हैं। सो देखिए, ये बहुत सारे जो सॉफ्टवेयर हैं ये सिर्फ रिसर्चर के लिए, शोधकर्ता के लिए ही बनाए गए हैं। तो नेक्स्ट बारी आती है शोधकर्ताओं शोधकर्ताओं पर्यवेक्षकों पर्यवेक्षकों आदि के बीच अनुच्छेद और थीसिस शोध विमर्श, यानी कि आर्टिकल एंड थीसिस या dissertation discussing among researcher, supervisor या सुपरवाइजर्स। तो देखिए यहाँ पे क्या है, एक लेखक या शोध प्रबंध के निर्माण के दौरान शोधकर्ताओं, पर्यवेक्षकों के बीच दौरान चर्चा या संचार की आवश्यकता होती है। अब देखिए होता क्या है, जब भी एक लेख होता है, थीसिस होता है या जो भी शोध प्रबंध होता है, वहाँ पे क्या है, एक जगह पे शोधकर्ता होता है, दूसरी तरफ दूसरी तरफ क्या है, उसका पर्यवेक्षक यानी कि सुपरवाइजर होता है। दोनों के बीच क्या है, आपस में संचार होता है या चर्चा होती है। जब भी देखिए, जब भी हम स्कूल में जाते हैं ना, जब भी हम टीचर को देखिए अपनी फाइल सबमिट कराते थे, वो हमसे क्या था, प्रैक्टिकल लेते थे, है ना, सवाल जवाब पूछते थे मौखिक रूप से। तो ऐसे देखिए यहाँ पे क्या है, एक तरफ शोध करता है, दूसरी तरफ क्या है, सुपरवाइज़र है। तो वो उसको जैसे अपना देखिए काम बताएगा, अपना लेखक अपना लेख या थीसिस बताएगा, तो आपस में देखिए शोधकर्ता और पर्यवेक्षक के बीच में क्या है, संचार होता था, उस टॉपिक को लेके, विषय के लेके चर्चा होती थी। लेकिन आज क्या है, ठीक है, चर्चा क्यों होती है, देखिए मान लीजिए शोधकर्ता को लगता है कि उसने अपना काम सबमिट कर दिया, तो सुपरवाइज़र उसमें से गलतियों को ढूंढना था, उसको देखना था उसने विषय जो है वो कितना अच्छे से पकड़ा है, तो जिसको फिर से सुधारा जा सके शोधकर्ता के द्वारा। लेकिन आजकल क्या है, आजकल देखिए हमारे पास अनुसंधान सामग्री साझा करने की सुविधा के लिए ICT का उन्नत उपयोग है, अनुप्रयोग है। विषय वस्तु विशेषज्ञों से टिप्पणियां मांगना, प्रकाशित किए गए पन्नों की निगरानी करने के लिए एनालिटिक्स को सक्षम करना, साथ ही साथ कुछ विद्वानों के कार्यों का पालन करना। लेकिन देखिए जहाँ पे क्या था, एक शोधकर्ता को पहले सुपरवाइज़र से चर्चा करनी पड़ती थी, लेकिन आजकल क्या है, आजकल ICT की मदद से क्या है, जो भी उसका काम होता है, लेख होता है, शोध जो होती है, वो उसे किसी को साझा कर सकता है। उससे क्या है, उस विषय के बारे में उसे ढेरों टिप्पणियाँ मिल जाएंगी। जैसे मान लीजिए उसने अपना जो शोध काम है किसी जगह पे इंटरनेट पे डाला, तो वहाँ पे देखिए अगर उस शोध से संबंधित बहुत सारे लोग पहले से जुड़े हैं तो उसले उसमें वो उसमें कमेंट करके बताएंगे कि इसमें क्या-क्या कमियां हैं, ताकि वो फिर से सुधार सके। अब देखिए पहली बात क्या होती है कि जो भी प्रकाशित पन्ने हैं, जैसे मान लीजिए किसी अनुसंधानकर्ता ने अपनी एक बुक बना दी, लेकिन उसके आंसर, क्वेश्चन के आंसर मैच नहीं कर रहे, उसके आंसर गलत हैं। अब देखिए, जो सुपरवाइज़र था वो पहले हर एक चीज़ को उसे ढूंढना पड़ेगा, लेकिन अगर वो किसी को ऑनलाइन वो वहाँ पे डाल दे तो लोग कमेंट करके बता देंगे इसमें क्या-क्या कमियाँ हैं, तो वो उसे आसानी से दूर कर सकता है प्रकाशित करने से पहले। सो देखिए ये कैसे हो सकता है। आप देखिए ऑनलाइन प्लेटफॉर्म जो, जो वेबसाइट है वो कैसे कर सकते हैं, जैसे देखिए academia dot E D U यानी कि एजू और रिसर्च गेट, ये दो ऐसे सॉफ्टवेयर है जिसकी मदद से क्या है वो आसानी से इसे कर सकता है। नेक्स्ट है साहित्यिक चोरी का पता लगाना यानी कि प्लेगरिज्म डिटेक्शन। अब देखिए जो एक रिसर्चर ने या जो एक शोधकर्ता ने अपना जो काम <clears throat> सबमिट किया है, अपना जो काम दिया है किसी को, पता लगाना कि उसमें वो उसका काम वास्तविकता वाला है या चोरी का है। तो होता क्या है, देखिए पहले क्या होता था कि अतीत में साहित्यिक चोरी के कार्य धीमी गति से चलने वाले थे और उन्हें खोजने के लिए विश्वविद्यालयों या पत्रिकाओं के प्राधिकारियों के रूप में उनका पता लगाना आवश्यक था। देखिए पहले क्या होता था, पहले जब मान लीजिए कोई अनुसंधान करता है, अगर उसने अनुसंधान अपना कर लिया तो उसने जो अपनी फाइल सबमिट करा दी, जो थीसिस सबमिट करवा दी, फिर वो चेकिंग के लिए जाती थी कि क्या उसका जो ये काम सबमिट कराया गया है, क्या ये उसका अपना काम है, उसकी मेहनत का काम है, या उसने किसी का कॉपी करके वहाँ पे लिखा था। तो इस काम में क्या था, टाइम बहुत लगता था, पैसे बहुत लगते थे और ये काम बहुत धीमी गति से होता था। लेकिन देखिए आजकल क्या है, बहुत सारे ऐसे सॉफ्टवेयर यहाँ पे आ चुके हैं कि मान लीजिए एक शोधकर्ता ये कहता है कि ये मेरा काम असली वाला है, ये मैंने किसी का चोरी नहीं किया, लेकिन देखिए बहुत सारे सॉफ्टवेयर ऐसे हैं कि जिनकी मदद से आसानी से पता लगाया जा सकता है कि ये कहाँ से कॉपी किया गया है। सो देखिए चोरी का पता लगाने के लिए कि उसका काम वास्तविकता वाला है या नकली है, तो ये कैसे पता लगेगा, वो सॉफ्टवेयर की मदद से पता चलेगा आजकल। सो देखिए ICT की प्रगति के साथ क्या है, पाठक या शोधकर्ता बाजार में उपलब्ध साहित्यिक चोरी चेकर सॉफ्टवेयर सॉफ्टवेयर का उपयोग कर सकते हैं। जैसे देखिए ग्रामरली है, आर्टिकल चेकर है, टर्निटिन है, डुप्ली चेकर है, इससे देखिए आसानी से चीज़ पाई जा सकती है। जैसे मान लीजिए उसका जो काम है 200 पेज का है, वो 200 पेज को देखिए यहाँ पे डालेंगे तो उसमें पता चल जाएगा कि कौन से पेज पे कौन सा पैराग्राफ कहाँ से चोरी किया गया है। सो ये सारी चीज़ें इसमें आती हैं प्लेगरिज्म डिटेक्शन से। देखिए आज का एक आजकल ये काम बहुत आसानी से हो जाता है। सो लास्ट है जर्नल पांडुलिपियाँ प्रस्तुत करना या जर्नल मैनुस्क्रिप्ट समेशन। अब देखिए अतीत में जर्नल पांडुलिपि यानी कि जो मैनुस्क्रिप्ट होती है जमा करता। मैन्युस्क्रिप्ट देखिए वही है कि जो अपने हाथों से काम किया है ना, वो मैन्युस्क्रिप्ट हो गया, मैनुअली तरीके से किया। देखिए अतीत में जो जर्नल पांडुलिपि या मैन्युस्क्रिप्ट होती थी, जमा करता शोधकर्ताओं, लेखकों और जर्नल के संपादकों, समन्वयकों के बीच ईमेल संचार के माध्यम से हुआ करता था। देखिए मान लीजिए एक रिसर्चर है, एक अनुसंधान करता है, उसे अपना जो मैन्युस्क्रिप्ट है, उसे अपना जो काम है वो संपादक को जमा करवाना है, तो उसके लिए क्या था, वो मेल करता था उनको कि मेरे पास ये काम है, क्या मैं आपको ये जमा करवा दूँ। तो देखिए फिर वहाँ से मेल आता था कि आप करवा दीजिए या ऐसे कर लीजिए, तो उसमें टाइम थोड़ा सा लग जाता था। लेकिन अब क्या है कि अब जो वेब आधारित जर्नल पांडुलिपियाँ हैं, मैन्युस्क्रिप्ट हैं, प्रबंधन और सहकर्मी समीक्षा सॉफ्टवेयर, इलेक्ट्रॉनिक पांडुलिपि जमा या प्रबंधन प्रणाली आमतौर पर शोधकर्ताओं, पत्रिकाओं, प्रकाशकों के समुदायों के बीच उपयोग की जाती है। पहले क्या था, संपादकों को क्या था कि पहले मैन्युस्क्रिप्ट या पांडुलिपि देनी पड़ती थी, जिससे वो खोज के पता लगा सकते थे कि ये चलेगी या नहीं। तो अब क्या है कि देखिए ये काम क्या है, आजकल इंटरनेट के ज़रिए आसान हो चुका है। वहाँ पे क्या है, बहुत सारे ऐसे सॉफ्टवेयर हैं जिनसे आसानी से चेकिंग की जा सकती है, है ना। जैसे एक अनुसंधान करता है, उसी विषय का दूसरा अनुसंधान करता जो है वो सॉफ्टवेयर की मदद से आसानी से वो पता लगा सकते हैं कि ये छपने वाली है या नहीं, प्रकाशित हो सकती है या नहीं, है ना। तो पहले देखिए कहाँ पे संपादक उसको देखता था, ईमेल से पढ़ता था, लेकिन अब क्या है, ये बहुत सारे प्रकाशक जो है, बहुत सारी पत्रिकाओं के जो प्रकाशक है उसे आसानी से देख पाएंगे। सो यहाँ पे क्या है नेक्स्ट, ऐसी प्रणालियों का उपयोग करके प्रकाशन की स्थिति को प्रस्तुत करने और जांचने के उनके समय को कम किया जा सकता है। इसके अलावा इस तरह के प्रणालियों का उपयोग प्रस्तुत करने के साथ साथ सहकर्मी समीक्षा प्रबंधन, जिसमें गलत संचार खो जाने या संचार की देरी को कम से कम किया जा सकता है, कि उत्पादकता और गुणवत्ता में सुधार कर सकता है। वही सिंपल सी बात है कि देखिए अगर मान लीजिए पहले अनुसंधान करता है तो पहले क्या करता था, संपादक को मेल करके अपनी फाइल भेजता था, फिर संपादक बताता था कि ये छपने वाली है या नहीं। लेकिन आजकल क्या है कि जो उसका काम है किसी अनुसंधानकर्ता का या एक रिसर्चर का, तो वो सीधे ही प्रकाशक को दे सकता है। तो प्रकाशक देखिए बहुत कम से कम टाइम लगाते हैं, क्योंकि देखिए उसने अगर अपना काम जो है इंटरनेट पे डाल दिया तो प्रकाशक उसमें देख सकते हैं और कह सकते हैं कि इसमें क्या क्या कमियां हैं। तो उसमें क्या था, जहाँ पे टाइम ज़्यादा लगता था, अब क्या है वहाँ पे अभी टाइम या समय कम लगता है, तो उसमें आसानी से वो पता लगाया जा सकता है कि इसमें क्या कमियां हैं, और जो अनुसंधानकर्ता ने जो अपनी फाइल जो जमा करवाई थी, जो उसका काम था, वो उसमें उसकी गुणवत्ता में सुधार कर सकता है। यानी कि जो काम पहले बहुत लंबे प्रोसेस से था, अब वो आसानी से हो सकता है, है ना। पहले डर होता था कि ये फ़ाइल वहाँ से कट ना जाए, ये फ़ाइल खो ना जाए, लेकिन जब मान लीजिए वो अपने फ़ाइल को ऑनलाइन सबमिट कर देगा तो वहाँ पे क्या है, अगर उसकी फ़ाइल कट भी जाएगी तो वहाँ से उसे फिर से वो डाउनलोड कर सकता है। तो यहाँ पे ये सारा डर वहाँ पे ख़त्म हो गया। सो देखिए, निम्नलिखित सॉफ्टवेयर हैं जिनकी मदद से क्या है कि एक अनुसंधानकर्ता अपनी मैन्युस्क्रिप्ट या पांडुलिपियों को प्रस्तुत करने के लिए आसानी से इसका प्रयोग कर सकता है। सो देखिए, जैसे एल्सेवियर है, विली है, सेज पब्लिकेशंस है, ये सारी जो चीज़ है ये इसमें अपनी मैन्युस्क्रिप्ट वो प्रस्तुत कर सकते हैं। पहले देखिए क्या होता था कि पहले प्रस्तुत करने के लिए संपादकों के साथ संपर्क करना पड़ता है, लेकिन आजकल क्या है कि अपनी चीज़ को आप आसानी से प्रस्तुत यहाँ पे कर सकते हैं इन सॉफ्टवेयर के द्वारा। तो फ्रेंड्स, ये था आज का लेक्चर। मुझे आशा है कि आपको ये लेक्चर पसंद आया होगा। अगर अच्छा लगा तो लाइक और शेयर करना मत भूलिए। डेली फ्री वीडियोस के लिए सब्सक्राइब करिए Study Bharat यूट्यूब चैनल, साथ में बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिए। सो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।